हेलो फ्रेंड्स, आज हम CLASS-9 की बुक BEEHIVE की poem The Snake Trying written by W.W.E.ROSS के MCQs करेंगे। अगर अभी तक आपने इस पोएम की हिंदी Explanation नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से उस लिंक को क्लिक करके इसकी हिंदी Explanation देख सकते हैं। The snake is harmless even to dash. Snake किसके लिए हार्मलेस था? पोइट ने ऐसा पोएम में बताया है। वैसे तो स्नेक डेंजरस होते हैं, उनके पास नहीं जाना चाहिए, लेकिन इसमें पोइट का जो मैसेज है वो यही है कि हमें एनिमल्स के प्रति क्रूअल नहीं होना चाहिए। तो पोइट ने बताया है the snake is harmless even to animals, childrens, birds या फिर नन ऑफ these. तो कहा है कि the snake is harmless even to children, बच्चों के लिए भी ये हार्मलेस है, अर्थात हानि रहित है। Who is chasing the snake? Snake का पीछा कौन कर रहा था? कैट, क्रोकोडाइल, मैन या मंगूज? तो स्नेक का पीछा एक आदमी कर रहा था। The man having a stick in his hand, उसके हाथ में एक छड़ी थी, and he is chasing the snake, वह स्नेक का पीछा कर रहा था। Where was the snake lying until observed? जब तक स्नेक को ऑब्जर्व नहीं किया गया, स्पॉट नहीं किया गया, देखा नहीं गया, तब तक वह कहाँ लेटा हुआ था? इन अ बॉक्स, एक बॉक्स के अंदर, ऑन the sand, sand के ऊपर, इन अ ट्री, एक पेड़ में, या फिर इन अ होल, या फिर एक होल में। तो ऑन the sand snake जो है was lying on the sand until observed. What does the snake glide through? Snake कैसे ग्लाइड करता है ये बताना है, कहाँ से ग्लाइड करता है, यानी कि सरकता कैसे है। Through mud, through land, through water या थ्रू स्नो। तो स्नेक वाटर से ग्लाइड करता है। The snake glides through water. How was the body of the snake? Snake की बॉडी कैसी थी ये बताना है। उसकी बॉडी किस प्रकार की थी? फैट बॉडी थी, बहुत मोटा स्नेक था, थिन लॉन्ग बॉडी, पतली और लंबी बॉडी थी, या थिक स्मॉल बॉडी, या थिक बॉडी और स्मॉल बॉडी थी, या फिर नन ऑफ दीज। तो कैसी बॉडी थी उसकी? It has thin long body. The body of the snake was thin long body, उसकी पतली और लंबी बॉडी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the colour of the snake? Snake का कलर क्या है? जो स्नेक इस पोएम में द स्नेक ट्राइंग में एक्सप्लेन किया है उसका कलर कैसा है ये बताना है। येलो, ब्लैक, ग्रीन या फिर ब्राउन। तो इसमें उसे स्मॉल एंड ग्रीन कहा है कि छोटा है और ग्रीन है। तो the colour of the snake is green. What is the style of the poem? Poem किस स्टाइल में लिखी गई है, क्या स्टाइल है इसका? Proper rhyme scheme, rhyme scheme में तो इसमें है ही नहीं। Written in free verse, free verse में लिखी गई है। It is a sonnet, sonnet है, सोनेट क्या होता है? एक फोर्टीन, चौदह लाइन का एक पोएम होती है सोनेट। तो चौदह लाइनों वाली पोएम को सोनेट कहते हैं। तो वो भी नहीं है, प्रॉपर राइम स्कीम नहीं है, तो ये फ्री वर्स में लिखी गई है, अर्थात इसमें कोई राइम स्कीम का यूज नहीं किया गया है। The snake was trying to save itself from dash. Snake किससे बचने की कोशिश कर रहा था, अपने आप को किससे बचाने की कोशिश कर रहा था, प्रयास कर रहा था, ये बताना है। Mongoose, eagle, from the stroke of stick या फिर एनिमल्स। तो the snake was trying to save itself from the stroke of the stick, stick के स्ट्रोक से बचाने की कोशिश कर रहा था because someone was chasing after him, क्योंकि कोई उसके पीछे दौड़ रहा था, having a stick in his hand. So the snake was trying to save itself from the stroke of the stick. How are the shapes of the snake? Snake जब रनिंग कर रहा था, जब भाग रहा था, तो उसकी शेप्स कैसी थी ये बताना है। उसकी आकृतियां कैसी बना रहा था? Beautiful and graceful, dirty and ugly, not attractive या फिर टेरिबल। तो स्नेक की जो शेप्स थी वो ब्यूटीफुल थी और ग्रेसफुल थी, बहुत ही सुंदर और भव्य थी। तो आपका ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है।
Next question, who is the poet of the poem the snake trying? The snake trying poem का पोएट कौन है ये बताना है। William Wordsworth, John Keats, W W E Ross या फिर रॉबर्ट फ्रॉस्ट। तो इस पोएम का पोएट है W W E Ross, जिनका पूरा नाम है William Wrightson Eustace Ross. Where did the snake disappear? Snake कहाँ पे डिसअपियर हो जाता है? इन द बुशेस, झाड़ियों में, इन अ हॉल, एक हॉल में, इन अ पाइप, एक पाइप में, या फिर in the ripples of water among green reeds. जो ग्रीन कलर की रीड्स हैं, सरकंडे हैं, होलो स्टेम्स हैं, उनके बीच में वह जाकर के पानी की तरंगों में, लहरों में गायब हो जाता है, डिसअपियर हो जाता है। क्योंकि पानी में ग्रीन रीड्स थे, उनके बीच में जाकर के यह डिसअपियर हो जाता है, वैनिश हो जाता है। तो the snake vanished in the ripples of water among green reeds. What is the message of the poem the snake trying? The snake trying poem का मैसेज क्या है? हर पोएम का कुछ ना कुछ मैसेज होता है, तो इसका मैसेज हमें बताना है। टू बीट एनिमल्स, पशुओं को पीटना, एनिमल्स से हेट करना, एनिमल्स को मारना, या फिर to stop cruelty towards animals. तो इसका मेन मैसेज यही है कि we should stop cruelty towards animals. हमें एनिमल्स के प्रति जो क्रुएल्टी है, जो निर्दयता है, उसको रोकना चाहिए। What does the poet think of snakes? Snakes के बारे में पोएट क्या सोचता है, पोएट का क्या विचार है कि ये टेरिबल होते हैं, डेंजरस होते हैं, हार्मलेस अनटिल डिस्टर्ब, जब तक इनको डिस्टर्ब ना किया जाए तब तक ये हार्मलेस होते हैं, या फिर नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो पोएट यही कहता है कि snakes are harmless until disturb, अगर हम इनको छेड़ेंगे, इनके साथ छेड़छाड़ करेंगे तब ये हार्मफुल हो सकते हैं, अदरवाइज ये हार्मलेस होते हैं। What does the poet wish for the snake? Snake के लिए पोएट की क्या विश है, क्या चाहता है वह स्नेक के बारे में? टू बी किल्ड, कि इसे मार दिया जाए, टू एस्केप अनहर्ट, कि ये घायल हुए बिना, हर्ट हुए बिना बच जाए, टू बी कॉट, पकड़ा जाए, या फिर नन ऑफ these. तो पोएट चाहता है, the poet wishes for the snake to escape unhurt, कि ये बिना नुकसान पहुंचाए यहाँ से बच करके चला जाए। What is the poetic device used in the poem the snake trying? The snake trying poem में कौन सी पोएटिक डिवाइस का यूज हुआ है? मेटाफर, सिमिली, पर्सोनिफिकेशन या फिर नन ऑफ these. तो इसमें स्नेक को पर्सोनिफाई किया है।
तो इसमें है पर्सोनिफिकेशन डिवाइस का यूज। जहाँ पर एक लाइन आती है he is harmless, he is harmless, तो ही इज हार्मलेस में ह ह की साउंड की वजह से एलिट्रेशन डिवाइस का भी यूज किया गया है, लेकिन मेनली इसमें जो डिवाइस यूज की गई है वो है पर्सोनिफिकेशन। लेकिन ही इज हार्मलेस अगर लाइन आती है तो उसमें आप एलिट्रेशन का यूज भी देखते हैं। The snakes are considered normally, normally snakes को क्या समझा जाता है? काइंड, के वे दयालु होते हैं, हार्मलेस होते हैं, फियर फैक्टर या फिर ऑल ऑफ दीज। तो नॉर्मली समझा जाता है, उनसे डरा जाता है कि वो बड़े भयंकर होते हैं, डेंजरस होते हैं। ही ले अनटिल ऑब्जर्व्ड, वह लेटा रहा जब तक कि उसको ऑब्जर्व नहीं किया गया। The underline word he refers to, इसमें एक वर्ड है ही, उसको किसके लिए रेफर किया गया है? पोइट के लिए, स्नेक के लिए, the man having a stick, उस आदमी के लिए जिसके हाथ में स्टिक थी, या फिर ऑल ऑफ दीज। तो ये वर्ड यूज किया गया है स्नेक के लिए, क्योंकि स्नेक ही सैंड पे लेटा हुआ था। ओ let him go, the underline word is आ, जो अंडरलाइन वर्ड है हिम क्या है? वह नाउन है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है या फिर एडवर्ब है। तो ये क्या है? प्रोनाउन है। जो वर्ड्स नाउन की जगह यूज होते हैं in place of noun are called pronoun. तो यहाँ पर ओ लेट द स्नेक गो हम लिख सकते थे, तो द स्नेक की जगह स्नेक नाउन है, उसकी जगह यूज हुआ है हिम का, तो ये क्या है? प्रोनाउन है। मोस्ट ऑफ अस थिंक, हम में से काफ़ी सारे सोचते हैं कि snakes as fearsome symbols of, snake किस चीज़ का सिंबल है? प्लेजर का, ब्यूटी का, डेथ का या प्रोग्रेस का। तो जब पोएम शुरू होती है उसकी शुरुआती एक दो लाइन में जब इंट्रोडक्शन दी हुई है तो उसमें लिखा हुआ है कि most of us think of snakes as fearsome symbol of death. अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करते हैं, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। चलिए देखते हैं last question, who is a victim in the poem the snake trying. The snake trying poem में विक्टिम कौन है, शिकार कौन है, किसके ऊपर सारी पोएम बेस्ड है? The poet, the man having a stick, the snake या फिर नन ऑफ दीज। तो उसमें विक्टिम जो है स्नेक है। हालांकि लोग स्नेक का विक्टिम बनते हैं, शिकार बनते हैं, लेकिन इस पोएम में खुद स्नेक ही विक्टिम है। So the snake is a victim in the poem the snake trying. I hope आपको सभी MCQs समझ आ गए होंगे। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। Thank you, have a nice time.